प्रदेश की सरकार जल्द ही जनता को राइट टू हेल्थ की सोगात देने जा रही है जिसके चलते सरकार विधान सबा के आने वाले आगामी सतर में बिल लाएगी और प्रदेश की जनता को स्वास्थे का धिकार प्रदान करवाएगी ये बात मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने रविवार को सत्य साही सेवात संठन की और से एक आयोजित हर दे रोग चिगित्सा शिविर में कही जवाहर नगर के शुरी सत्य साही महिला कॉलेज में आयोजित एक सिविर में मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने भी शिरकत की सत्य साइंस सिवा संग्ठन अस्पताल में हर्दे रोग्यों का निशुर कॉपरेशन किया जाएगा उन मरीजों को परिवहन वे के रूप में सरकार प्रती मरीज 5,000 का भुगतान भी करेगी इस दुरार मुख्यमंतर अशोग गहलोत ने कहा कि प्रती वर्ष प्रिदेश में क दिल में छेद होने के चलते करीब 80,000 बच्चों की मृत्ति हो जाती है लेकिन अब सत्य साइं के सयोग से उन मरीजों को राहत मिलेगी और सरकार इसकारिय में संस्था का सयोग करेगी देश के अंदर यूपिय गौर्मेन वक्त में अधिकार आधारियत यूग की शुरुवात हुई जिसमें पार्लेमेंट में कानू बना करके मात्मगत नरेगा लाये गए लोजगार के लिए शिक्षा का अधिकार दिया गया कानू बना करके फूट सीकूर्टी अक्ट लेके अधिकार से एक के बाद एक चाह़ फूट सिकूर्टरा एक टो चाह़ आप खाल की अधिकार तमाम अधिकार जनता को दिये गए अप्रिशिट किया देश के अंदर दुनिया के अंदर भी डबलो एचो के अंदर भी अब अमने दवयों के संक्या बढ़े हैं कैंसर की किड्नी की हाइड की दिरे दिरे हम चाहेंगे कि और ज्यादा कहें मजबूत हो क्राइटू हेल्थ का एक्ट मना हैं हम लोग जिसे लोग कॉन्फिटेंट के साथ में इलाज करवा सके तो तमाम जो जो योजना हैं हम चाहेंगे समलित करके लोगों को स्वास्त का अधिकार मिलें यह सपना हमारा है सत्य साही बाबार स्मस्तां के तरफ से जो अम्दाबाद से और राज़कोर से डॉक्टर आये हैं और इस स्मस्ता करते हैं वह जाओगे तो वहां रहने के लिए भी खाने पीने के लिए भी ऑपरेशन के लिए तमाम सुझाओं फ्री हैं ऐसा देश के अंदर कई नहीं हैं जहां पर गुर्जात मिराज कोट में या आपने अम्दाबाद में या बंगलोर के अंदर जाए सत्य साही